नमस्कार मैं हूँ प्रिंस गुपता स्वागत है आपका हमारे स्यूटूब चैनल पर फ्रेंट्स आज किस वीडियो में आपको बताने वाले हैं ब्लोगिंग के बारे में ब्लोगिंग क्या है और ब्लोगिंग से कैसे हम घर बैठे पैसा कमा सकते हैं बिना एक रुपया खर्च किये वो भी अपने मोवाईल या फिर PCC चाहे आप स्टुडेंट हो या फिर हाउस वाइफ हो या फिर आप कहीं जॉप करते हो आप ब्लोगिंग के माध्यम से घर बैठे अच्छा खासा पैसा अर्न कर सकते हैं बिना एक रुपया खर्च किये यहाँ पर आपके पास कम्प्यूटर की थोड़ी नौलेज होनी चाहिए और साथ हिंदी और इंगलीज की भी टाइपिंग आनी चाहिए ब्लोगिंग के बारे में जानकारी देने से पहले कुछ बातों को भी जान लेते हैं हम इंडिया में यूज किये जाने वाले भासाओं में हिंदी दूसरे नंबर पे है इसका मतलब आप समझ रहे हैं जिस स्पीट से हमारी हिंदी आगे बढ़ रही है ऐसे में हमारे पास पैसे कमाने के बहुत सारे मुक्य हैं इसके मात्यम से आप घर बैटे 50-60,000 रुप्या पर मंत कमा सकते हैं इस वीडियो में आपको ब्लॉगिंग से संबंधी जानकारी देने वाले हैं इस वीडियो को आप अंततक और ध्यान से देखें बने रहें आप हमारे साथ इस वीडियो में हमें स्टेप बाइ स्टेप करके आपको ब्लॉगिंग के बारे में बताएंगे जैसा कि आप जानते हैं बेरुजगारी हमारे देश में सबसे तेजी सी फैल रहे हैं हम लोग B.A.M. में जैसे कोर्स करके नोकरी के लिए लाइन में खड़े हैं लेकिन इस्तिती ऐसी हो गई है कि हमें नोकरी मिलने की उम्मीद हमें दिखाई नहीं दे रही है तो ऐसे में अपना परसनल खर्च उठाने के लिए भी काफी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है जब तक नोकरी मिलने वाली है नहीं तब तक बेरुजगारी तो दूर होने वाली नहीं है लेकिन ऐसे में हम लोग छोटा मोटा कारे ऑनलाइन के माध्यम से करके कुछ पैसा अर्ण कर सकते हैं फ्रेंड्स हम यहाँ आपको बता दें ब्लॉगिंग करने के लिए या फिर ऑनलाइन पैसा कमाने के लिए कोई सौटकट नहीं है यहाँ पर आपको मेहनत करनी पड़ेगी ऐसा नहीं है कि आपने अभी ही ब्लॉगिंग सुरू किया और पैसे आने शुरू हो गए है फ्रेंड्स ऐसा कोई फार्मुला नहीं है आपको यहाँ मेहनत करना पड़ेगा तभी आप आउनलाइन पैसा अर्ण कर सकते हैं मेरा काम है कि वहल आपको रास्ता बताना उस रास्ते पर मेहनत करके आगे बढ़ना आपका काम है तो इस वीडियो में ऐसे मोके के बारे में आपको हम बताने वाले हैं जिसे आप घर बैठें ऑनलाइन पैसा अर्ण कर सकते हैं अगर इंटरनेट से आउनलाइन पैसा कमाने की बात की जाए तो सबसे अच्छा तरीका है ब्लॉगिंग का ब्लॉगिंग से आज घर बैठें लाखो रुपया लोग कमा रहे हैं आज के इस वीडियो में हम बताएंगे कि कितने सरल तरीके से आपना खुद का ब्लॉगिंग स्टार्ट करके अच्छा खासा पैसा अर्ण कर सकते हैं सबसे पहले हम जानते हैं ब्लॉग क्या है जब हम अपने ज्ञान को या फिर अपने बिजारों को या फिर अपने अनभों को डेली किसी एक वेबसाइट पे नियमित रूप से लिखते रहते हैं उसे ही हम ब्लॉग करते हैं फ्रेंट्स ब्लॉग आप किसी भी बिशे पे बना सकते हैं जिसमें सबसे जाद आपकी रूची है या फिर जिस सब्जेट में आपकी रूची है उससे संबंधित आप ब्लॉग बना सकते हैं अगर एक आप डॉक्टर हैं, तो हेल्थ से संबंधित आप ब्लॉग बना सकते हैं, अगर आपको खाना बनाने का सौक है, तो आप कुकिंग से संबंधित लोगों को अपना टिप्स सेयर कर सकते हैं, अगर आप एक ब्यूटीसियन हैं, तो ब्यूटीसियन से संबंधित आप ज्यान को सेर कर सकते हैं मिलाकर यहां पर कहने का मतलब यह है कि आप किसी भी टॉपिक पर अपना ब्लॉग इस्टार्ट कर सकते हैं और घर बैठे इंटरनेट से अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं फ्रेंट्स यहां तो आप ब्लॉग के बारे में जान गएं थोड़ा से जानकारी आप यह भी जान लेजे कि ब्लॉगिंग क्या होता है अगर एक लाइन में आपको ब्लॉगिंग के बारे में बताया जाए तो ब्लॉग को मिंटिन रखना है ब्लॉगिंग कहलाता है यानि आप नियमित रूप से ब्लॉगिंग करते रहें यानि नियमित रूप से डेली लिखती रहें फ्रेंट्स अगला हम जानते हैं ब्लॉगिंग करने के फायदे क्या हैं ब्लॉगिंग करने के तो बहुत सारे फायदे हैं अगर देखा जाए तो आप घर बैठे ही आप ब्लॉगिंग कर सकते हैं आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है और एक रूपया भी खर्च करने की कोई आवश्यक्ता नहीं है अगर आप ब्लॉगिंग करते हैं तो आपके उपर किसी प्रकार का दबाव नहीं होता है अक्सर आप देखे होंगे कि ओपिस में जो लोग काम करते हैं उनके उपर अक्सर किसी ना किसी प्रकार का दबाव बना रहता है अगर फ्रेंड्स देखा जाए तो ब्लॉगिंग से आप चाहे जितना पैसा कमा सकते हैं इसमें आपको एक रुपया खर्च करने की कोई जरुवत नहीं है यह काम आप घर बैटे एकदम फ्री में कर सकते हैं फ्रेंड्स आप आप सोच रहे होंगे कि ब्लॉगिंग हम कैसे स्टार्ट करें और ब्लॉगिंग का एकाउंट कैसे हम क्रियेट करें वैसे तो देखा जाए फ्रेंड्स बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म है जहां से आप ब्लॉगिंग कर सकते हैं वैसे तो फ्रेंड्स देखा जाए ज़्यादा तर लोग दो ही प्लेटफॉर्म का यूज ज़्यादा करते हैं पहला हमारा है blogger और दूसरा हमारा है wordpress और account create करने के बाद आप नियमित रूप से blogging करें जिस विसे में आपको रूची है उससे सम्बंधित आप daily इस पर आप article डालें इसके अलावा आप domain भी खरी सकते हैं इसके बारे में हम किसी दूसरे वीडियो में चर्चा करेंगे Google AdSense पर अपना एक account create करना होता है इसके बाद आपको अपने bank की पूरी जनकारी Google AdSense को देनी होती है उसके बाद अपने account को और Google AdSense के account को आपको लिंक करना होता है और जैसे ही आपके account में 100 डॉलर हो जाते हैं और आपके account में पैसे transfer कर दिये जाते हैं तो इस प्रकार आ बैठे आप भिना एक रुप्या खर्च किये पैसा कमा सकते हैं अगर फ्रेंट्स आपको यह वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को लाइक सेर सब्सक्राइब जरूर करें